अभी हाल ही में बांग्लादेश में कुछ हिंसक घटनाएं सामने आई हैं, उसी के संबंध में इस एडिटोरियल में हम बात करेंगे। ट्रबल इन बांग्लादेश, यानी कि बांग्लादेश में परेशानी। While India voices concern on attacks, कि भाई बांग्लादेश में जो हमले किए गए हैं, हिंसक हमले हुए हैं, उनके संबंध में भारत ने, वॉइस का मतलब होता है अपनी, अपने पक्ष को रखना, है ना, किसी के प्रति अपनी, अपने पक्ष को रखना। कंसर्न का मतलब है चिंता, तो भारत ने जो है चिंता जाहिर की है इस बात के लिए। It should not appear religiously partisan, तो अच्छी बात है भारत ने इन हमलों के प्रति अपनी चिंता जताई है, लेकिन it should not appear, Bharat इस तरह से प्रतीत नहीं होना चाहिए क्या, रिलीजियसली पार्टीशन। देखो पार्टीशन का मतलब होता है पक्षपातपूर्ण होना। जब आप किसी एक पर्टिकुलर साइड का पक्ष लेते हो उसको बोलते हैं ना पक्षपाती होना, उसको बोलते हैं पार्टीशन। तो भारत को धार्मिक रूप से पक्षपाती नहीं होना चाहिए। The UN, the US and India have condemned incidents of majoritarian violence against Bangladesh Hindu minority community, कि भाई यूनाइटेड नेशन, अमेरिका और भारत, इन्होंने निंदा की है। कंडेम करने का मतलब होता है निंदा करना। इंसिडेंट्स, उन घटनाओं की, क्या कौन सी घटनाएं, ऑफ मेजोरिटेरियन वॉयलेंस, कि बांग्लादेश में जो आप कह सकते हो जो बहुसंख्यक लोग हैं उन्होंने क्या किया है, हिंसा की है, है ना, हिंसा, हिंसा की है अगेंस्ट किन लोगों के खिलाफ, बांग्लादेश हिंदू माइनॉरिटी की, बांग्लादेश में जो हिंदू अल्पसंख्यक समुदाय है, है ना, उनके खिलाफ जो हिंसा की गई है उसकी निंदा की गई है यूएन, यूएस और इंडिया के द्वारा। और ये हिंसा कब हुई, ड्यूरिंग, के दौरान, Durga Puja in the past few days, है ना, पिछले कुछ दिनों के दौरान, है ना, in the past few days Durga Puja के फेस्टिवल के दौरान ये हिंसक घटनाएं हुई। What is particularly worrying is that, कि मुख्य रूप से जो सबसे ज़्यादा चिंताजनक है वो ये is that the attacks which have left at least six people dead and dozens injured, कि भाई ये जो हमले हुए हैं which have left, है ना, कि भाई इन हमलों ने जो है छोड़ दिया है क्या, लगभग एटलीस्ट कम से कम सिक्स पीपल डेड, कि इन हमलों के कारण लगभग छः लोग जो है उनकी जान चली गई है, एंड डजन्स इंजर्ड, और आप कह सकते हो कि दर्जनों लोग जो है घायल हुए हैं। हैव फॉलोड, इन हमलों के बाद में क्या हुआ है, हैव फॉलोड का मतलब है कि फॉलो करना है ना किसी चीज़ को, किसी चीज़ का अनुसरण करना। अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट, है ना, अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट, सरकार के अनुसार क्या, फेक न्यूज़ रिपोर्ट्स, कि भाई कुछ आप कह सकते हो फेक न्यूज़ रिपोर्ट्स आई थी, है ना, और उनके बाद में हमें देखने को मिला कि इस तरह की हिंसक घटनाएं हुई। फेक न्यूज़ रिपोर्ट शेयर्ड, कि भाई गलत फेक न्यूज़ जो है वो शेयर की गई थी ओवर कहाँ पर, सोशल मीडिया की विभिन्न जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर ऐसा देखा गया कि किसी ने जो है गलत न्यूज़ डाल दी और उसके बाद में जो है फिर एक तरीके से आप कह सकते हो कि हिंसक माहौल क्रिएट हो गया। इंडिकेटिंग अ कॉन्स्पिरेसी, इंडिकेटिंग का मतलब है संकेत देते हुए, इंडिकेट करते हुए। कॉन्स्पिरेसी का मतलब होता है षड्यंत्र, इंस्टिगेट का मतलब होता है किसी को भड़काना, किसी को उकसाना, द वॉयलेंस। तो कुल मिला के आप ये कह सकते हो कि ये जो गलत न्यूज़ डाली गई सोशल मीडिया पर, ये जो है एक तरीके से आप कारण बनी है ना, ये एक तरीके से एक तरीके का षड्यंत्र थी ये हिंसा को उकसाने का। The mob violence appears to have begun in Comilla in Chittagong district, कि ये जो भीड़ के द्वारा हिंसा की गई, mob violence appears to have begun, तो यह भीड़ के द्वारा जो हिंसा की गई, ऐसा लगता है कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, to have begun in Comilla, Comilla नामक क्षेत्र में, और ये कहाँ पड़ता है, चित्तागोंग डिस्ट्रिक्ट में। Where an image allegedly showing disrespect to the Quran was circulated. देखो क्या किया गया वहाँ पर, वेयर एन इमेज, कि भाई एक इमेज है ना, एक आप कह सकते हो एक फोटो, एक चित्र, अलीजेडली का मतलब है कथित तौर पर, showing disrespect to the Quran was circulated, कि भाई एक इमेज को जो है फैलाया गया। सर्कुलेट करने का मतलब होता है फैलाना उस चीज़ को, कि भाई उस इमेज में क्या दिखाया गया, कि उस इमेज में ऐसा दिखाया गया कि जो कुरान है उसका डिसरेस्पेक्ट किया जा रहा है, उसका असम्मान किया जा रहा है, इस तरह की एक इमेज थी, उसको सर्कुलेट किया गया। And resulted in several major major mob attacks on Hindu temples. फिर इसका परिणाम क्या हुआ, इसका परिणाम हुआ, सेवरल का मतलब है कई, कि कई आप कह सकते हो कि बड़े भीड़ के द्वारा हमले किए गए ऑन हिंदू टेम्पल्स, है ना, हिंदू मंदिरों के ऊपर, हिंदू मंदिरों के ऊपर और हिंदू के घरों के ऊपर, belonging to the minority community, है ना, कि भाई हिंदू घर और हिंदू टेम्पल जो कि बिलोंग करते हैं, जो कि संबंधित हैं किससे, माइनॉरिटी कम्युनिटी से, है ना, हिंदू अल्पसंख्यक लोगों से। The Narendra Modi government which has sought to preserve good relations, कि भाई नरेंद्र मोदी सरकार जो है उसने किस बात को चाहा है, सीख की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है सॉट। टू प्रेजर्व का मतलब है बरकरार रखना, है ना, किसी चीज़ को मेंटेन करना। Good relations with Bangladesh Sheikh Hasina government, कि बांग्लादेश की जो शेख हसीना सरकार है उसके साथ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की सरकार चाहती है कि अच्छे संबंध कायम रहें। Has also praised the authorities, तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश की जो अथॉरिटीज़ हैं, है ना, वहाँ के जो ऑफिसर्स हैं उनकी प्रशंसा की है for moving quickly to take control of the situation, कि भाई बांग्लादेश के जो भी अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने बड़ी जल्दी एक्शन लिया है ना, quickly to take control of the situation, कि जो भाई परिस्थिति है उसको हैंडल करना। टेक कंट्रोल ऑफ से मतलब यहाँ पे परिस्थिति जो सिचुएशन है उसको संभालना। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस बात की प्रशंसा की है कि बांग्लादेश के जो अधिकारी हैं उन्होंने सिचुएशन को संभालने के लिए जो है बड़ी ही क्विकली प्रयास किए, बड़ी शीघ्रता से प्रयास किए।
According to the police more than 450 people have been arrested, कि भाई पुलिस के अनुसार 450 से भी ज़्यादा लोग जो हैं उनको गिरफ्तार किया गया है ना, उनको अरेस्ट किया गया है। Over the past, over the past week of violence, है ना, कि भाई ये जो पिछला सप्ताह रहा है ना, ये जो पिछला सप्ताह रहा हिंसा से भरा हुआ, इस सप्ताह के दौरान 450 लोगों को जो अरेस्ट किया गया है। And more than 70 cases filed in different parts of Bangladesh, और 70 से भी ज़्यादा केस जो है वे दर्ज किए गए हैं बांग्लादेश के विभिन्न क्षेत्रों में। Prime minister Hasina has promised strict action, strict का मतलब होता है कठोर, स्ट्रिक्ट एक्शन एंड सॉर्ट, है ना, मैंने बताया पहले भी आपको, सीख की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है सॉर्ट, इसका मतलब चाहना, टू रीअश्योर। और प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना जो है उन्होंने वादा किया है कि भाई कठोर एक्शन लेंगे, एंड सॉर्ट, और क्या चाहा है उन्होंने, टू रीअश्योर माइनॉरिटीज, है ना, कि भाई आश्वस्त, उन्होंने आश्वस्त किया है जो भी माइनॉरिटीज है, अल्पसंख्यक हैं बांग्लादेश में, उनको ड्यूरिंग के दौरान एन एड्रेस, उन्होंने एक संबोधन दिया है ना, एड्रेस का मतलब होता है संबोधन, वाया के माध्यम से video conference to Hindu devotees, कि भाई वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हिंदू डिवोटी, देखो डिवोटी मतलब होता है एक तरीके का भक्त, है ना, जो डिवोटी बोल सकते हो आप भक्त को, at the Daksheshwari national temple, है ना, तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है। तो Hindu devotees at the Daksheshwari national temple, है ना, कि ये तो दक्षेश्वरी नेशनल टेम्पल है, यहाँ पर जो भी आप कह सकते हो कि जो हिंदू भक्तगण हैं इनको वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित करते हुए जो प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना, उन्होंने इनको आश्वस्त किया। In a message for New Delhi, है ना, न्यू दिल्ली को एक मैसेज देते हुए, she also said, उन्होंने इस बात को भी कहा है, कौन सी बात को कही है, that Bangladesh big neighbour must be sensitive to the situation, कि भारत के संबंध में कहा गया बांग्लादेश बिग नेबर, बांग्लादेश का बड़ा पड़ोसी कौन है, भारत। तो उन्होंने भारत के संदर्भ में कहा शेख हसीना ने कि भारत को मस्ट बी सेंसिटिव, बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील होना चाहिए टू द सिचुएशन, है ना, कि जो परिस्थिति है इस परिस्थिति के प्रति भारत को बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील होना चाहिए। एंड अल्यूडिंग टू, देखो अल्यूड टू, अल्यूड का मतलब होता है जब हम बोलते हैं ना अल्यूड टू समबडी या अल्यूड टू समथिंग, इसका मतलब होता है इनडायरेक्टली किसी चीज़ को मेंशन करना, किसी के बारे में इनडायरेक्टली कुछ कहना। तो उन्होंने इनडायरेक्टली क्या कहा, and alluding to violence against minorities in India. भाई उन्होंने इस बात का भी संकेत दिया कि भारत में, जैसे कि भारत में मुस्लिम जो हैं वो अल्पसंख्यक है, तो उनके खिलाफ हिंसा न की जाए, है ना, and alluding to violence against minorities in India, ना, इस तरह का संकेत उन्होंने दिया। आस्क्ड दैट, उन्होंने पूछा, उन्होंने कहा शेख हसीना ने, नथिंग इज डन देयर, है ना, कि भाई भारत में ऐसा कुछ नहीं किया जाता, दैट अफेक्ट्स आवर कंट्री, है ना, जो कि nothing is done there that affects our country, जो कि हमारे देश को प्रभावित करता है।
The Indian High Commission in Dhaka, आप कह सकते हो कि भाई आप जो भारत के अधिकारी हैं ना, इंडियन हाई कमीशन भारतीय उच्चायोग इन ढाका, कि भाई बांग्लादेश की राजधानी ढाका में आप भारत के जो अधिकारी हैं, which was in touch with law and order official, जो कि लगातार टच में बने हुए थे लॉ एंड ऑर्डर ऑफिशियल, कि भाई कानून व्यवस्था को मेंटेन करने वाले जो अधिकारी हैं उनके लगातार टच में बने हुए थे। कौन? इंडियन हाई कमीशन के अधिकारी एट द सेंटर ना, मतलब केंद्र स्तर पे। Also stepped in, step in का मतलब होता है जैसे कोई परिस्थिति है उस परिस्थिति के अंदर आप भी इंक्लूड हो गए, उसमें आप भी शामिल हो गए, तो ये जो इंडियन हाई कमीशन से जुड़े हुए जो अधिकारी हैं वे भी शामिल हो गए stepped in to meet with members of the Bangladeshi Hindu community, है ना, टू मीट विथ मिलने के लिए members of the Bangladeshi Hindu community, कि बांग्लादेश का जो हिंदू समुदाय है उसके जो मेंबर्स हैं उनसे मिलने के लिए एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये तैयार हुए कौन? इंडियन हाई कमीशन के अधिकारी। इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग अब ये जो बांग्लादेशी हिंदू कम्युनिटी है, है ना, इनमें कौन-कौन शामिल है? इंक्लूडिंग रिप्रेजेंटेटिव्स है ना, प्रतिनिधि फ्रॉम द इस्कॉन ग्रुप है ना, इस्कॉन ग्रुप है ना, एक ये समूह है, है ना, दैट वाज अटैक्ड है ना, कि भाई इसके ऊपर भी हमला किया गया था। ये जो इस्कॉन ग्रुप है, ये आपके, ये जो इस्कॉन है ना, ये कृष्ण के भक्त होते हैं, ये है ना कि भाई कृष्ण के भक्त हैं, ये लॉर्ड कृष्णा जो है उसके भक्त हैं, उनकी पूजा करते हैं। तो इनका एक ग्रुप है ISKCON group, ISKCON temple, ISKCON group that was attacked है ना, तो इस इस्कॉन समूह पर अटैक किया गया था, तो उनसे भी भारतीय हाई कमीशन मिले। The ISKCON headquarters in West Bengal as well as BJP leaders, कि भाई ये जो इस्कॉन है इसका जो आप कह सकते हो कि हेडक्वार्टर है कहाँ पर, पश्चिम बंगाल में, एज वेल एज साथ ही साथ बीजेपी लीडर्स, इसके अलावा अन्य बीजेपी के नेता, also called on mister Modi, उन्होंने मिस्टर मोदी से कहा है टू पर्सनली इंटरवीन, कि मिस्टर मोदी पर्सनली जो है व्यक्तिगत रूप से ये पूरी की पूरी जो हिंसक घटना हुई है बांग्लादेश में, इस हिंसक घटना में हस्तक्षेप करें। इंटरवीन का मतलब होता है बीच में आना, हस्तक्षेप करना। Given the seriousness of the attacks, कि भाई ये जो हमले हुए हैं इन हमलों की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए, गिवन का मतलब होता है ध्यान में रखते हुए, देखते हुए, and the fear, given the seriousness of the attacks and the fear, कि भाई ये जो डर का माहौल पैदा हुआ है, ये जो हमले हुए, इन सबको ध्यान में रखते हुए, the fear that has gripped, grip का मतलब होता है पकड़ लेना, कि भाई एक तरीके से भय ने लोगों को पकड़ लिया है ना, भय का माहौल वहां पर बना हुआ है। Fear that has gripped the Hindu minority in Bangladesh, कि बांग्लादेश में जो हिंदू अल्पसंख्यक हैं वे अल्पसंख्यक जो है ना भय की चपेट में है ना, भय ने उनको पकड़ लिया है, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए the international and Indian concern in is not surprising, कि भाई अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय जो कंसर्न है, भारतीय जो चिंता है, ये कोई आश्चर्यजनक नहीं है ना, is not surprising.
हाउएवर, हालांकि New Delhi will have to act cautiously in light of, हालांकि जो भारत सरकार है, जो न्यू दिल्ली है, उसको आप कह सकते हो कि बहुत ही सावधानी पूर्वक एक्शन लेना होगा। इन लाइट ऑफ का मतलब है के संदर्भ में, ना, इन बातों को ध्यान में रखते हुए, in light of all the various links, कि भाई वेरियस का मतलब है विविध, लिंक का मतलब है connection between India and Bangladesh, कि भारत और बांग्लादेश के बीच में जो लिंक्स हैं, जो संबंध हैं, विभिन्न तरह के जो संबंध हैं, उन सभी संबंधों को ध्यान में रखते हुए भारत को बहुत ही सावधानीपूर्वक कदम उठाना होगा। While the Indian High Commission's act of meeting local minorities comes from a sense of compassion, कि भाई बांग्लादेश में भारत के आप कह सकते हो जो इंडियन हाई कमीशन है उनका मिलना, act of meeting local minorities, कि भाई भारतीय हाई कमीशन जो है बांग्लादेश में वहाँ के जो लोकल अल्पसंख्यक लोग हैं उनसे जाकर मिला, तो इस बात को आप इस रूप में कह सकते हो comes from a sense of compassion. Compassion का मतलब होता है करुणा, है ना, एक तरीके से किसी के प्रति बहुत ही ज़्यादा दया दिखाना। तो एक तरीके से आप कह सकते हो कि भाई कम्स फ्रॉम अ सेंस, कि भाई उनको ऐसा महसूस हुआ कि भाई उनसे मिलने जाना चाहिए, तो इसको आप जो है एक करुणा का एक कृत्य समझ सकते हो। It could be read as an act of interference, लेकिन ठीक है कि भाई ये जो भाई लोकल पीपल से जाके मिले इंडियन हाई कमीशन, तो वे जो है आउट ऑफ कंपेशन गए, है ना, करुणा के चलते गए, लेकिन इसको इस रूप में भी पढ़ा जा सकता है, इसको इस रूप में भी समझा जा सकता है as an act of interference. Interference का मतलब होता है बीच में आना, हस्तक्षेप करना, है ना, तो इसको इस रूप में भी देखा जा सकता है। द इम्पैक्ट, इम्पैक्ट का मतलब होता है प्रभाव। The impact of the citizenship amendment act in 2019, amendment का मतलब होता है संशोधन, कि भारत ने जब आप कह सकते हो कि ये नागरिकता संशोधन कानून है ना, जब भारत जो है नागरिकता संशोधन कानून को लेके आया है 2019 में, तो इसका प्रभाव जो है had a wide spread effect in Bangladesh, इसका प्रभाव बड़ा ही व्यापक देखने को मिला हमें कहाँ पर, बांग्लादेश में। ध्यान रखना, ये जो आप कह सकते, ये जो इफेक्ट शब्द आया ना, इसको हम यूज़ करते हैं नाउन के रूप में, और इसकी वर्ब फॉर्म होती है affect, A double F E C T. तो देखो अफेक्ट का हम प्रयोग करते हैं जब हमें हिंदी में कहना हो प्रभाव डालना, और सिर्फ प्रभाव, तो प्रभाव के लिए हम यूज़ करते हैं इफेक्ट, है ना। इफेक्ट का मतलब होता है प्रभाव और ये है एक नाउन। अफेक्ट का मतलब होता है प्रभावित करना, प्रभाव डालना, और उसके लिए हम यूज़ करते हैं affect, A double F E C T, ना। इनका अंतर बहुत ध्यान में रखना, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कॉमन एरर में, बहुत ही ज़्यादा। तो देखो हेड तो 2019 में ये जो नागरिकता संशोधन कानून भारत लेके आया था, इसका बहुत ही व्यापक प्रभाव था कहाँ पर, had a wide spread effect, है ना, इसका बहुत ही व्यापक प्रभाव हमें देखने को मिला कहाँ पर, बांग्लादेश में ना। प्रभाव डालना नहीं, प्रभाव।
And at least 12 people were killed in protest against Mister Modi's visit to Dhaka earlier this year. और इस साल की शुरुआत में, अर्लियर का मतलब है पूर्व में, अर्लियर दिस ईयर, इस साल की शुरुआत के दौरान मिस्टर मोदी ने बांग्लादेश में, बांग्लादेश का विजिट किया था। तो वे जब बांग्लादेश गए थे तो उस दौरान क्या देखने को मिला था, कम से कम 12 people were killed in protest, कि मिस्टर मोदी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया था और इस विरोध प्रदर्शन के दौरान 12 लोगों की जो है जान चली गई थी। एज अ रीजनल लीडर, कि भारत जो है एक क्षेत्रीय, आप कह सकते हो एक क्षेत्रीय लीडर है। India has every right to be concerned, concerned का मतलब होता है चिंतित होना, अबाउट के बारे में, द प्लाइट का मतलब है दुर्दशा, of communities in the subcontinent. Subcontinent का मतलब है कि भाई ये जो, अ, भारत का ये जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र है ना, ये जो इसको आप उपमहाद्वीप कह सकते हो। भाई भारत बहुत बड़ा है, भारत, श्रीलंका, इधर से पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, ये सब मिलके आप कह सकते हो एक भारतीय, ये सब मिलकर एक उपमहाद्वीप को निर्मित करते हैं। तो इस उपमहाद्वीप का लीडर है कौन? भारत, है ना। India has a, India as a regional leader, कि एक क्षेत्रीय लीडर के रूप में इंडिया को वास्तव में हक है कि भारत अपनी चिंता दिखाए कि भाई जो भी समाज है, जो भी कम्युनिटीज़ है विभिन्न तरह की, उनकी दुर्दशा के बारे में चिंतित हो, है ना। भारत को पूरा हक बनता है इन द सब कॉन्टिनेंट कि भाई इस उपमहाद्वीप में अगर कोई भी इस तरह की बड़ी घटनाएं घटती हैं तो उनके प्रति चिंतित होने का भारत को हक है। हाउएवर, लेकिन फिर भी, हालांकि इट मस्ट इंश्योर, भारत को इस बात को सुनिश्चित करना चाहिए दैट इट्स डोमेस्टिक ड्राइवर्स, है ना, कि देखो डोमेस्टिक का मतलब हो गया घरेलू, और यहाँ पे ड्राइवर्स का मतलब है कोई ऐसी बात जो कि आपको कुछ करने के लिए कारण बनती है ना, उसके लिए हम बोलेंगे ड्राइवर, है ना, कि भाई कोई भी ऐसी बात जो कि किसी चीज़ की प्रोग्रेस को संभव बनाती है उसको हम बोलेंगे ड्राइवर। तो हाउएवर इट मस्ट इंश्योर, लेकिन भारत को इस बात को सुनिश्चित करना चाहिए that its domestic drivers do not upset, upset का मतलब है बिगाड़ देना, खराब कर देना, केयरफुली बिल्ट फॉरेन रिलेशंस, कि भाई यहाँ पर मतलब भारत के कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो भारत को जो है घरेलू स्तर पर चलाती है, है ना, यानी कि भारत में घरेलू स्तर पर, भारत में, अ, अंदरूनी स्तर पर कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो कि अन्य चीज़ों के प्रोग्रेस का कारण बनती है। तो भारत को ये ध्यान में रखना चाहिए कि भारत कोई भी ऐसी बात ना करे जो कि केयरफुली मतलब सावधानीपूर्वक, कि सावधानीपूर्वक जो भी हमने आप कह सकते हो कि फॉरेन रिलेशंस है ना, जो भी हमारे विदेश संबंध हमने स्थापित किए हैं वे बिगड़ जाएं, इस बात को ध्यान में रखते हुए हमें कोई भी एक्शन लेना होगा। And any act that is seen as religiously partisan, partition मतलब पक्षपातपूर्ण, और कोई भी ऐसा एक्शन भारत के द्वारा लिया जाता है जिसे कि धार्मिक पक्षपातपूर्ण तरीके से देखा जा सकता है, इज बाउंड टू, देखो बाउंड टू का मतलब होता है बाध्य होना, पक्का है ऐसा होगा ही होगा, is bound to destabilise. Destabilise का मतलब देखो, स्टेबलाइज का मतलब होता है किसी चीज़ को स्थायी बनाना, और डीस्टेबलाइज का मतलब होता है अस्थिर कर देना किसी चीज़ को। The otherwise close and productive relations between the two countries. Otherwise का मतलब देखो यहाँ पे ये जो लिखा है ना अदरवाइज क्लोज, कि आप ये कह सकते हो कि लगभग भारत और बांग्लादेश ये जो दो देश हैं इनके जो संबंध है ज़्यादातर प्रोडक्टिव रहे हैं, उत्पादक संबंध रहे हैं इनके, बहुत ही अच्छे संबंध रहे हैं इनके और बहुत ही क्लोज रहे हैं ना। एक आध बार कभी-कभी हो सकता है कुछ ऐसी घटनाएं हुई हो, अदरवाइज ये जो अदरवाइज शब्द है ना ये, ये दिखा रहा है कि भारत और बांग्लादेश के संबंध में हो सकता है थोड़ा बहुत ऊंच नीच हुआ हो, हल्की फुल्की कुछ बातें हो गई हों बीच में, अन्यथा ज़्यादातर भारत और बांग्लादेश के संबंध जो है वे अच्छे ही रहे हैं। तो अगर भारत कोई भी ऐसा एक्ट करता है, कोई भी ऐसा एक्शन अगर भारत लेता है जो कि धार्मिक रूप से पक्षपातपूर्ण नजर आता है, तो उसके माध्यम से भारत और बांग्लादेश के जो संबंध हैं वे अस्थिर हो सकते हैं। विच हैव है, which have a shared history, देखो यहाँ पे विच आया है भारत और बांग्लादेश के संबंधों के लिए ना, उनके रिलेशंस के लिए, कि भारत और बांग्लादेश के जो रिलेशंस हैं which have shared a, which have which have a shared history of cooperation का मतलब है सहयोग, over much of the past 50 years, कि much of the past 50 years से मतलब है कि पिछले 50 साल में ज़्यादातर जो आप कह सकते हो पिछले 50 सालों पर अगर हम नज़र डालें भारत और बांग्लादेश के संबंधों को लेकर, तो ज़्यादातर इन्होंने जो है आपस में स-, सहयोग ही दिखाया है, कोऑपरेशन ही दिखाया है ना, इनके संबंध बड़े अच्छे रहे हैं। तो भारत को ध्यान में र-, ध्यान में ये रखना चाहिए कि भारत कोई भी ऐसा एक्शन न ले जो कि धार्मिक रूप से पक्षपातपूर्ण हो।